Hello guys, welcome to ATP ZONE, myself Rishi raj. तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे एक नए topic calculation of geometrical isomerism. ठीक है, तो लेटेस्ट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखो, जब हम ज्योमेट्रिकल आइसोमर कैलकुलेट करते हैं तो इसके अंदर कुछ फार्मूला होते हैं, कुछ क्वेश्चन फार्मूला बेस होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं फार्मूला बेस क्वेश्चन को हम कैसे फाइंड करते हैं, टोटल ज्योमेट्रिकल आइसोमर कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहला देखते हैं इसके अंदर मॉलिक्यूल्स अगर अनसिमेट्रिकल है, if molecules is unsymmetrical, if molecules is unsymmetrical means molecules के अंदर कोई सिमेट्रिक नहीं है, मॉलिक्यूल्स इज अनसिमेट्रिकल। ठीक है, सबसे पहला अगर मॉलिक्यूल्स के अंदर कोई सिमेट्री प्रेजेंट नहीं है, मॉलिक्यूल्स कैसा है, अनसिमेट्रिकल है, या उसकी दोनों टर्मिनल क्या है, डिफरेंट है, तो जीआई निकालने का फॉर्मूला होता है जीआई इक्वल टू होते हैं टू के पावर एन। ठीक है, इस फॉर्मूले को हम रखते हैं जीआई इक्वल टू टू के पावर एन, और जहां पे जो एन होते हैं, n is the total number of, n is the total number of GI area, मतलब कहने का मतलब जितने एरिया के अराउंड ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा, मींस जितने पाई बॉन्ड के अराउंड ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा वो क्या होगा, एन का वैल्यू। ठीक है, पहला फॉर्मूला होता है। सेकंड, अगर मॉलिक्यूल्स के अंदर सिमेट्री हो, मॉलिक्यूल्स के अंदर सिमेट्री हो, if molecules is symmetrical, if molecules is symmetrical, अगर मॉलिक्यूल्स के अंदर सिमेट्रिक हो, जब मॉलिक्यूल्स के अंदर सिमेट्रिक होगा तो जीआई निकालने का दो केस बनते हैं। जब मॉलिक्यूल्स के अंदर सिमेट्रिक प्रेजेंट होगा, मतलब मॉलिक्यूल्स सिमेट्रिकल होगा, तो उसके अंदर जीआई निकालने का दो केस बनता है। तो यहाँ पे लेते हैं केस फर्स्ट। केस फर्स्ट, अब देखो केस फर्स्ट में क्या होगा, if n is even, if n is even मतलब एन जो होगा इवन के फॉर्म में होगा, means number of showing geometrical area अगर इवन के फॉर्म में होगा तो जीआई निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होते हैं टू के power n minus one plus two के power n by two minus one. इस फॉर्मूले को यूज करते हैं, यहां से जीआई फाइंड होगा। केस, केस सेकेंड, देखो केस सेकेंड में क्या होता है, अगर एन का वैल्यू ऑड होता है, एन अगर ऑड के फॉर्म में होता है तो जीआई निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है टू के power n minus one plus two के power n plus one by two minus one. इस फॉर्मूले को रखते हैं तो यहाँ पे टोटल जीआई निकल जाता है। ठीक है, तो जब ज्योमेट्रिकल आइसोमर फाइंड करते हैं तो हम इस दो फॉर्मूले को यूज करते हैं। पहला, अगर मॉलिक्यूल्स अनसिमेट्रिकल है तो जीआई निकालते हैं टू के पावर एन, और मॉलिक्यूल्स अगर सिमेट्रिकल होता है तो दो केस बनते हैं, एन इवन के फॉर्म में होगा तो जीआई निकालने का फॉर्मूला है टू के power n minus one plus two के power n by two minus one. Case second में एन का वैल्यू अगर ऑड होता है तो जीआई निकालने का फॉर्मूला होता है टू के power n minus one plus two के power n plus one by two minus one. इस पे क्वेश्चन देखते हैं, जैसे सब, सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे एम ई है, एस सी एच है, A double bond C H है और यहाँ पे C H two C L है। अब इसके अंदर मुझे बताना है कि कितने ज्योमेट्रिकल आइसोमर होगा। तो जब हम इसके अंदर ज्योमेट्रिकल आइसोमर फाइंड करेंगे तो यहाँ पे एक पाई बॉन्ड के अराउंड ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो कर रहा है, मींस यहाँ से एन का वैल्यू कितना आएगा, वन। एन का वैल्यू निकालनी है। अब उसके बाद चेक करेंगे मॉलिक्यूल्स अनसिमेट्रिकल है या सिमेट्रिकल है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि मॉलिक्यूल्स अनसिमेट्रिकल है। इसके टर्मिनल पर देखो सी एच के साथ मिथाइल अटैच है और यहाँ पे सी एच टू सी एल है। तो यहाँ पे जो टर्मिनल है वो क्या है, डिफरेंट है। तो यहाँ पे जी आई निकालने का फॉर्मूला होता है, रखो पहले वाला क्या होगा, टू के पावर एन, टू के पावर एन का वैल्यू कितना है, वन, क्या बनेगा टू। मतलब इसके अंदर दो फॉर्म बनेगा, एक बनेगा सिस और एक बनेगा ट्रांस। ठीक है, तो इस तरह से हमने देखा कि अगर मॉलिक्यूल्स अनसिमेट्रिकल होता है तो जीआई निकालने का फॉर्मूला होता है, पहले एन का वैल्यू फाइंड करते हैं, उसके बाद फॉर्मूले पर रख देते हैं। सेकंड केस, अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन इस पे। एन का वैल्यू अगर होता है मॉलिक्यूल्स सिमेट्रिकल है तो दो टाइप बनेगा। एन अगर इवन होता है, इवन का मतलब सपोज कंपाउंड हमने ऐसे लिया कुछ इस टाइप से, पाई यहाँ पे सिंगल और यहाँ पे पाई है। ठीक है, नेक्स्ट कंपाउंड ऐसे है, यहाँ पे पाई है और नेक्स्ट कंपाउंड हमने लिया यहाँ पे पाई है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि पहले तो देखेंगे एन का वैल्यू, तो इस पाई के अराउंड भी ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा, इस पाई के अराउंड भी करेगा, इस पाई के अराउंड भी करेगा और इस पाई के अराउंड भी करेगा। मींस एन का वैल्यू यहाँ से हो गया फोर। इवन है तो इवन है तो कौन से फार्मूला रखेंगे, ये वाला फार्मूला रखेंगे। तो क्या हो जाएगा यहाँ से जी आई का फार्मूला होता है टू के पावर एन माइनस वन, तो कितना होगा टू के power four minus one plus two के power four by two minus one. ठीक है, अब यहाँ से रखते हैं ए टू के पावर थ्री हो जाएगा प्लस यहाँ से वैल्यू क्या आएगा टू माइनस वन, टू के पावर वन आएगा, मतलब यहाँ से वैल्यू कितना बनेगा एट प्लस टू टेन बनेगा। इसका मतलब इसके अंदर जो टोटल ज्योमेट्रिकल बनेगा वो बनेगा टेन। तो इस तरह से हम देखते हैं कि अगर एन का वैल्यू मॉलिक्यूल्स अगर अनसिमेट्रिकल है तो सीधे से फंडा है टू के पावर एन लगा दो, आंसर आ जाएगा। मॉलिक्यूल्स अगर सिमेट्रिकल है, मॉलिक्यूल्स के अंदर सिमेट्री, मॉलिक्यूल्स सिमेट्रिकल है तो इसमें दो केसेस बनते हैं। पहला, अगर एन का वैल्यू इवन है तो इस वाले फॉर्मूले के यूज करते हैं, एन का वैल्यू ऑड है तो लगाते हैं टू के power n minus one plus two के power n plus one by two minus one. तो इस तरह से हम क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। ओके।